वित्त मंत्री के तौर पर आतिशी ने पहली बार बजट पेश किया है और अब वो ये भी कह रही हैं कि सितंबर के महीने तक लोगों के अकाउंट में एक हजार रुपये आने लगेंगे, अठारह वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं के अकाउंट में। लेकिन राम राज्य को लेकर भी काफी चर्चा आतिशी ने कल अपने बजट में की और इसके पीछे ऐसा लगा कि आप भारतीय जनता पार्टी की पिच पर बल्लेबाजी करने पहुंच गए हैं, क्योंकि इन्होंने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद से चार सौ पार का नारा लगाना शुरू कर दिया है, तो आपको लगा कि ये मौका छोड़ना नहीं चाहिए।
देखिए, हम तो राम राज्य की पिछले नौ साल से बात कर रहे हैं और बात से ज्यादा हम राम राज्य को यथार्थ करने पे काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आप अगर राम राज्य की जो भी परिकल्पना है, जो रामचरितमानस में रखी जाती है, वो क्या कहती है कि राम राज्य में कोई दीन नहीं है, कोई दुखी नहीं है, कोई बीमार नहीं है, हर परिवार समृद्ध है।
हम्म।
जो सबसे पीछे है, जो सबसे नीचे है समाज में, उसके बारे में सबसे पहले सोचा जाता है। तो पिछले नौ साल से arvindkejriwal जी की सरकार यही तो प्रयास कर रही है, चाहे वो गरीब बच्चों को अच्छा स्कूल देना हो, लोगों को अच्छा इलाज देना हो, उपेक्षित अनाधिकृत कॉलोनियों में विकास करना हो, महिलाओं को सबसे आगे रखना हो, बुजुर्गों को सबसे आगे रखना हो, ये तो arvindkejriwal जी की सरकार नौ साल से करती आई है।
हम्म। ठीक है।
तो भारतीय जनता पार्टी सिर्फ भगवान राम का नाम लेती है, राम राज्य की बात करती है।
हम्म।
aamaadmiparty राम राज्य को यथार्थ करती है, उसे जमीन पे उतारने का प्रयास करती है। ये अंतर है दोनों पार्टियों में।
इंडिया गठबंधन के तहत आप लोग चूंकि चुनाव लड़ रहे हैं और जब बीजेपी चार सौ पार का नारा देती है, आपको क्या लगता है आप जहां चुनाव लड़ रहे हैं वहां पर आप कितनी सीटें जीतेंगे? खैर दिल्ली की बात करें, दिल्ली में क्या आप सातों सीटें जीत रहे हैं इंडिया गठबंधन के तहत?
देखिए, बिल्कुल इंडिया गठबंधन बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रहा है और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि सात में से सात सीटें इंडिया गठबंधन को आए।
हम्म।
बाकी तो ऑफ कोर्स फाइनली आंकड़ा कहाँ पर आके रुकता है वो तो दिल्ली के लोग तय करेंगे। लेकिन इस बार दिल्ली के लोगों को एक बात जरूर समझ में आ रही है, ये बात समझ में आ रही है कि अगर arvindkejriwal के हाथ मजबूत हुए, संसद में दिल्ली वालों की आवाज उठाने वाला कोई हुआ, तो जो रोज रोज का लड़ाई झगड़ा है, स्कीम्स को रोकने की कोशिश है, काम को रोकने की कोशिश है, वो कम से कम दिल्ली वालों की एक जो रोजमर्रा की परेशानी है वो दूर होगी।
हम्म। हम्म। क्योंकि इसी से एक सवाल निकल रहा है, भाजपा ये कह रही है कि आप योजनाओं का ऐलान तो कर देते हैं, उन्हें लागू नहीं करवा पाते हैं।
भारतीय जनता पार्टी अपने द्वारा शासित कोई एक राज्य हमें बता दे जहां पे सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों से बेहतर कर रहे हैं।
ठीक है।
भारतीय जनता पार्टी कोई एक राज्य हमें दिखा दे जहां पे प्राइमरी हेल्थ केयर मोहल्ला क्लिनिक्स जितना शानदार चलता है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी कोई एक राज्य अपना दिखा दे जहां पे चौबीस घंटे बिजली आती है और बिजली का बिल फिर भी जीरो आता है, तब मैं मानूंगी कि वादे कौन पूरे करता है।
हम्म।
देखिए, पूरा देश जानता है कि भारतीय जनता पार्टी चुनावी वादों के नाम पे जुमले सामने रखती है, arvindkejriwal जितने वादे करते हैं उससे ज्यादा काम करके दिखाते हैं, ये पूरे देश को पता है।
भाजपा ये भी कह रही है कि राम नाम का सहारा आपको लेना पड़ रहा है, काम आ, करना नहीं है लेकिन राम का नाम लेकर इनको राजनीति करनी है।
देखिए, राम के नाम पर वोट मांगने वाले तो भारतीय जनता पार्टी हैं, हम तो भगवान श्री राम के कदमों पे चलने वाले हैं, उनके आदर्श को अपने जीवन में, अपनी राजनीति में उतारने वाले हैं।
ठीक है।
अगर भारतीय जनता पार्टी भी अपने जिन राज्यों में उनकी सरकार है, राम राज्य को यथार्थ करने का प्रयास करेगी, तो मुझे लगता है इस देश में लोगों की जिंदगी बेहतर होगी।